हेलो एवरिवन, आज हम बात करने वाले हैं स्नेक बाइट के मैनेजमेंट के बारे में चुकि रेनी सीजन सुरू हो गया है, ऐसे में खेतों में काम करने वाले मजदूरों को स्नेक बाइट का खत्रा भी बढ़ जाता है अगर आप डॉक्टर हैं या मेडिकल स्टाफ हैं, तो आपको स्नेक बाइट के मैनेजमेंट के बारे में पता होना चाहिए यह वीडियो साधरन परसंस के लिए भी काफी इंफर्मेटिव होने वाली हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं अगर किसी वेक्ति को साप ने कात लिया है तो उसके मैनेजमेंट के लिए आपको कुछ जरूरी बातों का ख्याल रखना चाहिए आपको राइट अप्रोच से उस पैसेंट का मैनेजमेंट करना चाहिए राइट अप्रोच क्या होता है g1 to diy अपको हॉस्पिटल रस करना चाहिए और T4 होता है tell the doctor any symptoms that manifest on the way to hospital hospital लाने में उस व्यक्ति को और कोई भी symptoms आ रहा हो तो उसे आपको डॉक्टर को बताना चाहिए सबसे पहले आपको क्या करना है reassure the patient patient को reassure करना है जब भी किसी व्यक्ति को snake bite होता है तो उस व्यक्ति में anxiety होने लगती है क्या होता है anxiety होने लगती anxiety के वज़े से क्या होता है उसका blood pressure जो है increase कर जाता है blood pressure increase करने के वज़े से उसके सरीर का blood circulation BP के साथ increase कर जाता है और blood circulation increase करने से क्या होता है venom अगर आपके lower limb में है तो spread जो है उसका पुरे सरीर में बहुत जल्दी से होगा BP के वज़े से और ऐसे में पेसेंट की death हो सकती है ठीक है तो आपको पेसेंट को रियस्टूर करना है कि snake bite जो होता है वो 70% non-venomous होता है 70% जो होता है वो बिना जहर का होता है और केवल 30% venomous होता है यानि की जहर होता है और उस भी 30% में 50% जो होता है ड्राइबाइट होता है और केवल 50% actual bite होता है यह ड्राइबाइट का होता है सांप दो काड़ता है लेकिन ऐसे में जहर नहीं छूड़ पाता है है और केवल 50% actual bite होता है तो आपको पेंसन्ट को रेस्वेश्टोर करना है कि 70%çi sonirens होता है उसता है walkthroughs स्नेक जो होता है वो दो तरह का होता है पहला होता है नीरो टॉक्सिक क्या होता है नीरो टॉक्सिक और दूसरा होता है हीमो टॉक्सिक नीरो टॉक्सिक में आते हैं कोबरा और करयत यह हमारा कोबरा है और यह हमारा करयत है और हीमो टॉक्सिक में आते हैं रसल वाइपर, सौ स्केल वाइपर और हांप नोस वाइपर निरो टॉक्सिक जो इसनेक बाइट होता है वो निरो लोजिकल मेनिफेस्टेशन कराता है और हीमो टॉक्सिक जो इसनेक बाइट होता है वो ब्लेडिंग टेंडेंसी को बढ़ाता है तो चलिए अब हम बात करते हैं कि आप differentiate कैसे करेंगे venomous snake bite और non venomous snake bite अगर आपने साब को देखा है काटते हुए तो आप differentiate कैसे करेंगे कि venomous snake था या non venomous snake था venomous snake का habit जो है वो nocturnal होता है यह क्या होता है nocturnal यह ज्यादा तर रात के समय काटते हैं और non venomous snake का habit जो होता है यह किसी भी टाइम में काट सकते हैं और venomous snake का head scale जो होता है usually small होता है और non venomous snake का usually large होता है venomous snake में three exceptions हैं जिनका scale जो है usually large होता है पहला pit wiper, दूसरा है cobra और तीसरा है crab pit wiper, cobra और क्रैथ का head scale होता है वह usually large होता है अब belly scale कैसा होता है venomous snake का large होता है और non venomous का small होता है tail जो होता है compressed होता है और non venomous snake में tail जो होता है not compressed होता है fangs जो होता है जिससे वह bite करते हैं वह usually long होता है venomous में और short और small group teeth होता है non venomous में बाइट मार्क अगर वेनमस असनेक का देखे तो टू फैंक्स मार्क होता है दो जगा पर आपको Тыग करें मीलेंगे बाइट मार्क और गाइट मार्क होता है यहाँ पर यूजिवाली आप देखेंगे जो वेन yarra 2019 सुमैंट इसनेक जो होते है उसका जो बेली का पैटर्न जो होता है इसा होता है लाज होता है ननवे नमस का जो है वो ici small इसमॉल पार्ट में बटा हुआ रहाता हो और जो टेल जो होता है ननवे नमस का वो small होता है कैसा होता है not compressed होता है मतलब अचानक से जाके कहीं से खतम नहीं हो रहा होता है ये थोड़ा सा लंबा होता है तो चलिए अब हम बात करते हैं immobilization के बारे में अगर किसी भी विरक्ती को साप ने काट लिया है तो सबसे पहले हमारा जो काम होता है रियस्ट्योर करेंगे पेसेंट को और दूसरा जो काम होता है उसमें हम immobilize करेंगा अगर किसी भी हाथ या पैर lower limb या upper limb में अगर snake bite हुआ है तो उस limb का immobilization करेंगे और क्या करना है don't walk this prevents faster spread of venom venom के spread को रोकता है अगर walk करेंगे आप तो जो venom का spread है वो faster होगा ऐसे में आपको walk नहीं करना चाहिए अगला जो है don't apply to avoid pressure necrosis आपको टूने के apply नहीं करना चाहिए इससे क्या होगा आप जिस part में टूने के apply करेंगे उसके बाद बादे part में blood supply रूप जाएगा जिसके वज़से necrosis का chances जो है बढ़ जाता है don't suck the wound wound को suck नहीं करना चाहिए ऐसे में अगर कोई व्यक्ति wound को suck कर रहा है तो उस व्यक्ति के भी fatality rate जो है बढ़ जाता है don't cut the wound किसी भी shark object से wound को cut न करें तो immobilization में क्या करना है आपको don't walk immobilization कैसे करना है अगर lower limb में आपको साप ने काटा है या किसी व्यक्ति को साप ने काटा है तो उस limb का immobilization करेंगे जैसे fracture में हम लोग करते हैं वैसे don't walk walk नहीं करना है don't apply tournique tournique apply नहीं करना है और don't suck the wound wound को भी suck नहीं करना है ऐसे में जो व्यक्ति उस wound को सक करेगा उसका भी fatality rate बढ़ जाता है तो चलिए अब हम बात करते हैं treatment of snake bite के बारे में कि आपको treatment क्या क्या करना है if tournique is already applied अगर कोई patient आपके क्लिनिक में आता है और उसके हाथ या पैर में already tournique apply है तो ऐसे में आपको tournique को है जो अचानक से नहीं काटना है अगर आप अचानक से काटते हैं तो इसका अशर क्या होगा extensive spread of poison और ये क्या में result करेगा diaphragmatic shock और sudden onset of hypotension sudden onset of hypotension होगा जिससे percent की death हो सकती है ठीक है तो ऐसे में आपको क्या करना है ऐसे में आपको apply BP को proximal to tournique and inflate it to the pressure almost equivalent to the tournique and then cut the tournique आपको क्या करना है कि आपको BP को लेना है और BP को अगर पेशेंट के किसी भी हाथ में हाथ में काटा हुआ है और यहाँ पे tournique apply किया हुआ है tournique बांदा हुआ है आपको क्या करना है simply उसके proximal में उपर में आपको BP कफ लेना है और इसको inflate करना है और तब तक इन्फलेट करना है जब तक कि यह जो tournique बांदा हुआ है उसके pressure के बराबर नहीं आ जाए और जब आप इसको inflate कर देंगे तब ऐसे में फिर इस tournique को काटना है और फिर आपको धीरे-धीरे BP कफ को deflate करना है ठीक है आपके सेंट को pain relief के लिए paracetamol दे सकते हैं या कोई भी analgesics दे सकते हैं to neutralize snake venom snake venom को neutralize करने के लिए जो injection आती है उसे हम बोलते हैं polyvalent anti-snake venom यानि की PASV और PASV जो होता है no effect against humped nose wiper humped nose wiper के against में कोई भी effect नहीं होता है और PASV का doges जो होता है वो 6 to 10 wilds होता है और यह जो है same for adult, pregnant and child तीनों के लिए इसका doge होता है वो एक जैसा होता है 6 to 10 wilds और bite to needle time क्या होता है less than 4 hours less than 4 hours में आपको ये injection जो है लग जानी चाहिए अगर नहीं भी लगती है तो बाद में भी डॉक्टर इसी injection को recommend करते हैं ASV can result in anaphylactic shock जो ASV का injection है वो anaphylactic shock करा सकता है तो anaphylactic shock को prevent करने के लिए हम hospital में administer करते हैं क्या hydrocortison और phenormine और इसका जो treatment जो होता है अगर वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो अभी subscribe करें तो चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही जय हिंद